नमस्कार, मैं प्रिया, धड़ाधड़ तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की प्रमुख खबरों को। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने खाता धारकों के लिए ई नॉमिनेशन जरूरी कर दिया है। खाताधारक ई नॉमिनेशन के बिना पीएफ पासबुक नहीं दिखा पाएंगे। अब तक ऐसा करना जरूरी नहीं था। खाताधारक अभी तक ई नॉमिनेशन के बिना भी कर्मचारी भविष्य निधि संगठन की वेबसाइट पर जाकर आसानी से पीएफ बैलेंस और पासबुक देख सकते थे। दिग्गज गायिका लता मंगेशकर कोरोना से संक्रमित हो चुकी हैं। संक्रमण की चपेट में आने के बाद मंगलवार को मुंबई के एक अस्पताल में उन्हें भर्ती कराया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक भारत की कोकिला कही जाने वाली बानवे वर्षीय लता मंगेशकर का मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल की गहन चिकित्सा इकाई में इलाज चल रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को विश्व हिंदी दिवस के मौके पर इस भाषा के प्रसार को लेकर बड़ी बात कही है। उन्होंने कहा कि हिंदी हमारे ज्ञान और संस्कृति के प्रसार में काफी अहम भूमिका निभा रही है। पीएम ने यह बातें विदेश मंत्रालय की तरफ से आयोजित एक कार्यक्रम में कही। इस बीच भारत के लिए यूनेस्को की तरफ से खुशखबरी आई है। विश्व धरोहर केंद्र ने भारत के यूनेस्को द्वारा चिन्हित धरोहर संयंत्र के ब्यौरे को अपनी वेबसाइट पर हिंदी में प्रकाशित करने पर सहमति जताई है। अखिलेश यादव के इंटरव्यू के कुछ क्लिप सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। अखिलेश यादव ने यह इंटरव्यू आज तक की पत्रकार अंजना ओम कश्यप को दिया है। अखिलेश यादव के इस इंटरव्यू का एक क्लिप वायरल हो रहा है, जिसमें अंजना ओम कश्यप सपा नेता पर अपनी नाराजगी जाहिर करती नजर आ रही हैं। दरअसल अखिलेश यादव ने कहा कि देश में ईमानदार पत्रकारों की सूची बनाई है, इसमें आपका भी नाम है। इसे अंजना ओम कश्यप ने कटाक्ष के तौर पर लेते हुए जमकर अखिलेश यादव पर नाराजगी जताई। दक्षिण अफ्रीका के ऑलराउंडर क्रिस मॉरिस ने संन्यास ले लिया है। उन्होंने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट को अलविदा कह दिया है। क्रिस मॉरिस ने साल 2021 के आखिरी में ही संन्यास के संकेत दे दिए थे। यूपी की सियासत से जुड़ी एक बड़ी खबर सामने आई है। यूपी सरकार के श्रम मंत्री स्वामी प्रसाद मौर्य ने मंगलवार को योगी कैबिनेट से इस्तीफा दे दिया है। विधानसभा चुनाव से ठीक पहले उनका इस्तीफा भाजपा के लिए एक बड़ा झटका माना जा रहा है। स्वामी प्रसाद मौर्य पिछले कई दिनों से पार्टी से नाराज चल रहे थे। उनके समाजवादी पार्टी में जाने की खबर भी है। नरकटियागंज की भाजपा विधायक रश्मि वर्मा ने आज मीडिया से बातचीत की। अपने इस्तीफे की पेशकश के बाद आज रश्मि वर्मा पहली बार मीडिया के सवालों का जवाब देती नजर आई हैं, जिसके बाद उन्होंने मामला सुलझने की बात कही है। कर्नाटक में कोरोना का कहर जारी है। राज्य में कोरोना संक्रमण के रोज नए मामले सामने आ रहे हैं। वहीं कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए राज्य सरकार कई तरह की पाबंदियों के साथ ही वीकेंड कर्फ्यू लागू कर चुकी है। लेकिन इस बीच कांग्रेस की तरफ से राज्य में पदयात्रा आयोजित की जा रही है। समाचार एजेंसी एएनआई की रिपोर्ट के मुताबिक मंगलवार को भी इस पदयात्रा में पूर्व मुख्यमंत्री सिद्धारमैया और कर्नाटक कांग्रेस के अध्यक्ष डीके शिवकुमार शामिल हुए। अगर आपके आधार कार्ड में कोई गड़बड़ी है तो बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। अब आप घर बैठे अपने आधार कार्ड की गलती में सुधार कर सकते हैं। जन्म तारीख घर बैठे अपडेट कर सकते हैं। यूआईडीएआई के अनुसार केवल डिक्लेयर्ड या अनवेरीफाइड डेट ऑफ बर्थ को ऑनलाइन अपडेट किया जा सकता है। आपको डेट ऑफ बर्थ अपडेट करने के लिए जरूरी दस्तावेज की स्कैन की गई कॉपी को अपलोड करना होगा। मध्य प्रदेश के सीहोर जिले में 7 जनवरी को कोरोना की वापस एंट्री हो गई है और तीन लोग संक्रमित मिले हैं। इसके बाद बीते चार दिनों में कोरोना तेजी से फैला है, जिससे जिले में मरीजों का आंकड़ा उनतीस पर पहुंच गया है। ये रफ्तार करीब तीन गुना से भी ज्यादा हो गई है। इसको देखते हुए जहां स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी चिंतित है, तो वहीं बाजार में लोग मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किए बिना ही घूम रहे हैं। ऐसे में कहीं कोरोना संक्रमण फैलने से अंदेशा बना हुआ है।
हरियाणा में डॉक्टरों की हड़ताल पर चले जाने के कारण पूरे राज्य में स्वास्थ्य सेवाएँ प्रभावित हो रही हैं। मंगलवार को डॉक्टरों ने चिकित्सा नीति से संबंधित सुधार की मांग को तेज कर दिया है। डॉक्टरों द्वारा अपनी मुख्य तीन मांगों को रखा गया है। डॉक्टरों की प्रमुख तीन मांगे हैं। एसएमओ की सीधी भर्ती न कर के ये पद प्रमोशन से भरे जाएँ, तीन के बजाय चार एसीपी मिले और विशेषज्ञों के लिए अलग अलग कैडर बनाए जाए। दिल्ली में कोरोना संक्रमण की रफ्तार बेकाबू हो गई है। वहीं कोविड के मामले बढ़ने के साथ ही जान गंवाने वालों का आंकड़ा भी बढ़ रहा है। लिहाजा स्वास्थ्य विभाग ने अस्पतालों को कई दिशा निर्देश जारी किए हैं। बता दें कि स्वास्थ्य विभाग ने अस्पतालों को दिल्ली में कोरोना से जा रही जान की संख्या में इजाफा को ध्यान में रखते हुए विशेष इंतज़ाम करने के लिए कहा है। दिल्ली के अस्पतालों के सभी एमडीएमएस को निर्देश दिया गया है कि गंभीर मरीजों की भर्ती, उनका इलाज, उनकी देखभाल को तरजीह दी जाए और अस्पतालों में होने वाले जान गंवाने वालों की संख्या का विश्लेषण किया जाए। देश के कई राज्यों में लगातार हो रही रुक रुक कर बारिश के बाद सोमवार सुबह से रात भर घना कोहरा कई राज्यों में छाया रहा। आसमान साफ़ होने और ठंडी हवा चलने के कारण लोगों को दिन भर गर्म कपड़े पहनने पड़े। कई जगह पर लोगों के अलाव के पास बैठे भी देखा गया है। सोमवार को न्यूनतम तापमान में पांच डिग्री गिरावट दर्ज की गई है। मंगलवार की सुबह जब लोगों की नींद खुली तो घना कोहरा छाया हुआ था। सुबह नौ बजे कोहरा छाया हुआ था। स्वामी प्रसाद मौर्य ने समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव से मुलाकात की है। अखिलेश से ट्विटर पर इसकी जानकारी दी है। समाजवादी पार्टी प्रमुख अखिलेश यादव ने स्वामी प्रसाद मौर्य और अन्य नेताओं का अपनी पार्टी में स्वागत किया। मौर्य ने आज उत्तर प्रदेश कैबिनेट से इस्तीफा दे दिया है। पाकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति जनरल परवेज मुशर्रफ ने सोमवार को अपने आधिकारिक सोशल मीडिया का ऐलान किया है। एक ट्विटर में उन्होंने अपने एक ट्वीट में उन्होंने अपने ट्विटर और फेसबुक अकाउंट का लिंक शेयर किया। इस ऐलान के बाद पाकिस्तान के लोग उन्हें लेकर कई तरह की बातें कर रहे हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि अगर वो वतन वापस लौटते हैं तो उन्हें फांसी दे दी जाएगी। वहीं कुछ इस उम्मीद में है कि तानाशाह मुशर्रफ के आने के बाद पाकिस्तान इन दिनों जिन हालात से गुजर रहा है उसमें तब्दीली आ सकती है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने मंगलवार को कहा है कि सरकार राष्ट्रीय राजधानी में लॉकडाउन नहीं करेगी और लोगों से चिंता नहीं करने का आग्रह किया गया है। पत्रकारों से बात करते हुए दिल्ली के मुख्यमंत्री ने कहा है कि शहर में आज लगभग बाईस हज़ार नए कोविड नाइन्टीन मामले सामने आने की संभावना है। उन्होंने कहा है कि चिंता न करें, हम लॉकडाउन नहीं लगाएँगे। राजस्थान शिक्षा विभाग शिक्षकों के लिए पात्रता परीक्षा 2021 आधिकारिक अधिसूचना के अनुसार इस बार विभाग प्राथमिक स्तर एक से पाँच और उच्च प्राथमिक छह से आठ के लिए बत्तीस हज़ार शिक्षकों की भर्ती करेगा। आवेदकों को सलाह दी जाती है कि वो आधिकारिक वेबसाइट यानी S S O dot Rajasthan dot G O V dot I N पर जाए। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन ने बताया है कि दिल्ली के कोविड 19 मामलों के एक या दो दिन में चरम पर पहुँचने की संभावना है और इसके बाद तीसरी लहर में संक्रमण गिरना शुरू हो सकता है। भारत ने मंगलवार को ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। भारतीय नौसेना के सूत्रों ने बताया है कि पश्चिमी तट पर भारतीय नौसेना के आईएनएस विशाखापट्टनम से ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का परीक्षण किया गया, जो पूरी तरह से कामयाब रहा।
देश में कोरोना वायरस के बढ़ते मामलों के बीच ओमिक्रॉन वेरिएंट के मामले भी बढ़ रहे हैं। ओमिक्रॉन का आंकड़ा भी तेज़ी से बढ़ रहा है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज मंगलवार को जारी आंकड़ों के अनुसार भारत में पिछले 24 घंटे में अत्यधिक उत्परिवर्तित वेरिएंट के 400 से अधिक मामले दर्ज किए गए हैं। कोरोना वायरस के कहर को देखते हुए देश की दिग्गज एयरलाइंस कंपनी एयर India अपने पैसेंजर्स को बड़ी राहत दे रही है। सुविधा से ग्राहक अपने ट्रैवल की डेट और उड़ान की संख्या में एक बार फ्री में बदलाव करने का ऑप्शन देख सकते हैं। इसका अर्थ है कि अब एयर India के पैसेंजर्स को एक बार फ्री में यात्रा की तारीख बदलने की सुविधा होगी। कोरोना वायरस हर दिन और भी ज़्यादा चैलेंजिंग होता जा रहा है। वहीं कोविड 19 के मरीज़ को ठीक होने में कम से कम दो हफ़्ते लग सकते हैं, लेकिन कोरोना का असर तीन महीने भी चल सकता है। ऐसे में कोविड 19 के मरीजों को कम से कम तीन महीने तक इससे जुड़े कई लक्षण देखने को मिलते रह सकते हैं। इसका मतलब है कि आप कई महीनों तक परेशान हो सकते हैं, ऐसे जिसकी जानकारी कई विशेषज्ञों ने दी है। भारतीय नौसेना को आईएनएस विक्रांत के रूप में दूसरा एयरक्राफ्ट कैरियर अगले साल मध्य तक मिल सकता है। फ़िलहाल इसका समुद्र में दूसरा ट्रायल चल रहा है। ये पूरी तरह से देश में निर्मित है और अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस है। इसके भारतीय नौसेना में शामिल होने के साथ ही भारत की समुद्री सुरक्षा तो मज़बूत होगी ही, साथ ही दुश्मन के दांत खट्टे करने में भी अहम भूमिका निभाएगा। भारत में कोरोना के साथ साथ नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के मामलों में भी तेज़ी से बढ़ोतरी हो रही है। मंगलवार की सुबह स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ़ से जारी आंकड़ों में बताया गया है कि भारत में पिछले 24 घंटे के दौरान कोरोना के करीब एक दशमलव छह आठ लाख से अधिक नए मामले पाए गए हैं, जबकि नए वेरिएंट कुल संख्या बढ़कर चौवालीस सौ इकसठ पर पहुँच गए हैं। इसी बीच खबर यह है कि देश में ओमिक्रॉन के बढ़ते मामलों को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुरुवार तेरह जनवरी दो हज़ार बाईस को राज्य के मुख्यमंत्रियों के साथ बैठक करेंगे। भारत के सभी विदेशों से आ रहे यात्रियों के लिए आज से एक सप्ताह के लिए होम क्वारंटीन से होकर गुजरना पड़ेगा। केंद्र सरकार ने अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों के लिए संशोधित दिशा निर्देश की घोषणा की है ताकि देश भर में तेज़ी से फैल रहे कोरोना वायरस के ओमिक्रॉन वेरिएंट पर रोक लगाई जा सके। आज से भी सभी यात्री जो अंतर्राष्ट्रीय यात्रा कर यदि देश में आते हैं तो उन्हें सात दिन के लिए होम क्वारंटीन होना पड़ेगा। तमिलनाडु सरकार ने कोरोना के डेल्टा और ओमिक्रॉन वेरिएंट के प्रसार को देखते हुए ज़्यादा प्रतिबंधों के साथ लॉकडाउन को 31 जनवरी तक बढ़ा दिया है। चिकित्सा विशेषज्ञ के मशवरे और दैनिक कोरोना मामलों में उल्लेखनीय वृद्धि को ध्यान में रखते हुए मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने इकतीस जनवरी तक लॉकडाउन को बढ़ाने की घोषणा की है। देश में कोरोना के मामले भी तेज़ी से बढ़ रहे हैं। भारत में पिछले 24 घंटे में कोरोना के एक लाख अड़सठ हज़ार तिरसठ मामले सामने आए हैं, जबकि उनहत्तर हज़ार नौ सौ उनसठ लोग ठीक भी हुए हैं। इस दौरान दो सौ सतहत्तर लोगों की जान भी कोविड 19 के कारण चली गई है। वहीं दिल्ली में सोमवार को कोविड संक्रमण के उन्नीस हज़ार एक सौ छियासठ नए मामले दर्ज किए गए हैं। राजधानी में कोविड के कुल पैंसठ हज़ार आठ सौ छह एक्टिव मरीज़ है। इन अंडर ट्रीटमेंट लोगों में से चौवालीस हज़ार अट्ठाईस लोग होम आइसोलेशन में अपना इलाज करवा रहे हैं, जबकि उन्नीस सौ बारह अस्पताल में भर्ती है। महाराष्ट्र में कोरोना के तैंतीस हज़ार चार सौ सत्तर नए मामले दर्ज किए गए हैं, जबकि आठ लोगों ने इलाज के दौरान दम तोड़ दिया है। बहुजन समाज पार्टी के अध्यक्ष मायावती इस बार विधानसभा चुनाव नहीं लड़ेंगी। पार्टी महासचिव सतीश चंद्र मिश्रा ने ऐलान करते हुए कहा है कि वो खुद भी इस बार विधानसभा चुनाव में किसी भी सीट से नहीं लड़ेंगे। सतीश चंद्र मिश्रा ने कहा है कि मैं राज्यसभा का सदस्य हूँ, कई प्रदेशों में चुनाव हो रहे हैं और बहन मायावती जी का चुनाव को चुनाव लड़वाना है, हम लोग चुनाव नहीं लड़ रहे हैं।
कोरोना वायरस संक्रमण के बढ़ते मामलों के बीच केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया ने मंगलवार को देश भर में जिला स्तर पर कमेटी बनाने का निर्देश दिया है, जिसमें डॉक्टर्स, पुलिस अधिकारी, राज्य के अधिकारी, सीएमओ शामिल होंगे। मंडाविया ने इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के अधिकारियों और देश के करीब सौ सीनियर डॉक्टरों के साथ बैठक की। हवाई यात्रियों के लिए गो फ़र्स्ट एयरलाइन एक शानदार ऑफ़र लेकर आया है। गो फ़र्स्ट, जिसे पहले गो एयर के नाम से जाना जाता था, उसने यात्रियों के लिए घरेलू उड़ानों पर विशेष 20 प्रतिशत की छूट देने की घोषणा की है, जो पूरी तरह से वैक्सीनेटेड होंगे। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूज़र ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूज़र का कमेंट हमें अच्छा लगा है, उनके नाम है जितेंद्र कुमार, जिला जहानाबाद, नेहा सिंह, रणधीर कुमार, रूबी कुमारी, जितेंद्र कुमार, सुनील कुमार, सलीम बाबू, गजेंद्र सिंह, अमृता आकाश, महेश कुमार, प्रेम रॉय। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार देश भर में कोविड 19 के बढ़ रहे मामलों को देखते हुए क्या सभी राज्यों को एक राज्य से दूसरे राज्य की आवाजाही को बंद कर देना चाहिए या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हम।